हेलो एब्रीबान वेलेकम वैक टू माई चैनल कैसे हो आप सभी आई होप आप सब बहुत अच्छे होगे गुड मॉर्निंग तो अभी मैं ना करके आई हैर बॉस अभी मैं ना करके हैर बॉस करके हैं और मैं यह वाली अपनी अपना डुपट्टा सूती यह मैंने अपने बा काना जी को निलाती हूं इसलिए तो मैंने उनके लिए गरम पानी कर दिया है और मैं काना जी को भी ले आई हूं और मैं पहले उनको निलाती हूं फिर उनकी पूजा करती हूं उनको भोग लगाती है फ्रूत के बाद खाना रहती हूं तो चलिए बने रही है वीडियो में और उम्मीद करूंगी कि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो चलिए पहले चलते हैं काना जी कर रहा है हमारा इंतियार निलाती हूं और पूजा करती हूं ठीक है तो बने रही है अब हम आ गए है किचिन में हापर पानी भी इनका गरम हो गया है नहाने का तो फटा-फट से काना जी को इशनान तो मैं अब खुद नहाने के बाद जब काना जी को निलाती हूं तो मैं नहा करके आ गई हूं और मैंने गरम पानी किया इस भगोने में और काना जी को निलाना शुरू कर दिया तो मैंने एक काना जी को निला दिया है और दूसरे काना जी को अब मैं नि और फिर इन को पपड़े पहना रही हूं तो मैं किसिन में निला तो अ यहीं बैंने का इसन है किसीन में sûr करती और फिर इनको फिरुन नहीं पेन रखें पेहनूंगी वैसे हलकी ठंड लग रही है तो पेहनूंगी अभी नहाली हैं ले जाती हूं कि अबरेख करेंगी अबरे में जाती हूं सहीं जाती हूं झाल, झाल, झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झा और चावल और इधर वो मेथी और जीरा सारी चीजे मैंने इस प्लेट में रख लिया है और यह बत्वा जो मैंने दो करके कट करके यहां पर रख लिया है और सारी ही तैयारी मैंने कर ली है और इधर मेरा दूद रखा हुआ था जो मैंने गरम किया है तो मैं उसके उपर जाल दिया है बत हुआ और मैं इसको अच्छे से कर लूँगी थोड़ा और ये भी हो गया और मैंने डाल दिया है इसमें जो मैंने मठ्थे में बेशन वगेरा घुलके रखाता थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और फटाफट से अर देगे कढ़ी मेरी कितने अच्छे से मतलब खोलने लगी है और ये मेरा आठा भी लगकर हो गया है तैयार तो अब इसको उपर मैंने जाली डख दिया जैसे कि आराम से अच्छे से कढ़ जाए कढ़ी इसलिए इस गेट को कर देती हूं बंद रूम केको और ये कपड़े हैं तो कपड़े मैं लेकर के आ गई हूं बाह मैं आपको दिखा रही थी कि देखे मौसम कितना अच्छा हो रहा है एकदम साफ मौसम है बहुत अ आप कंपड़ रहा ह Rain झाल झाल आपने जाल मैं आपने बाल मतलब पूंच करके कंगी कर लूँगी अच्छे से पूंच लूँगी पहले बालों को क्योंकि अब ना मुझे सरतीसी भी लगने लगी है बालों में बहुत तेर होगी है बालों का इसी जूड़ा बनाए हुए मैंने ना बाल इसलिए कंगी नहीं किये ते मैंने का पहले खाना बना लेते हैं उसके बाद ही करेंगे और वैसे भी ये दोनों खाना मांग रहेते हैं और उसके बाद फिर आराम से कंगी कर लेंगे और ना यहाँ पर बाल बहुत ज़्यादा इलज रहे थे बहुत ज़्याद जलतबाजी में नहीं कर मैं जल्द बार ने कर दो हुआ ज़्पर बहुत जादा बाल जड़ा को अद cinnamon में में और रहें जाल हो Yukarma और पेसे तर्थानी बाल कऌने पर आउन पार्वाई Len a तो फ्रॉर ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी इसलिए मैंने का अव ठीक है सारा काम हो गया तो अव करते हैं बाल गंघी हो जब गाये एक दी जा भी करते हैं बाल मेरे कंघी हो गया लगा पतानी क्या हो रहा है कि बाल सारे ही टूट रहे हैं बहुत बहुत सारे बाल टूटते हैं क्या करूं क्या नहीं करूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि ज़्यादा परेशान कर दिया है इन बालों ने तो मुझे और अभी थोड़े दिन पहले जड़े थे फिर दुबारा से जड़ने लगें पताने क्या हो रहा है तो मैं तो इन्हें देख करना बहुत ज़्यादा डर गई हूँ अब इतने बार तूटे हुए हैं लेचे अभी मैं जहां पर कंगी करकाई हूं कि उनको देख कर भी डर सा लगने लगा है इतनी परिसान हूं मैं बालों से तो इनका चलो थोड़ा सा क्रीम लगा लेते हैं जब तक क्रीम नहीं लगाते हैं हाथ पेरों पर बोडी लोशन लगरा तब तक ऐसा लगता है खिची खिची इसी तरह लगती है बहुत ज्यादा तो निका चलो अब काम तो खतम हो गया है सारा बस मुझे ज़ाड़ लगानी ह है क्या कि बाल कंगी किया है ना तो सारे में बाल बाल हो रहे है तो मैंने कस मैंने सोचा कि चलो पहले थोड़ा से मैंकब कर लूँ उसके बाद ना और वो डिलोशन बगरा लगा लूँ उसके बाद फिर ज़ाड़ों लगांगे तो यह दो है मेरे पास और यह वाली जो मैंने इसमें पानी डाला था यह चल रही है और यह सूख रही है बिल्कुल तफर इसमें से ही लगा लेती हूं पटापट से तो इस क्लैचर को लगा लेती हूं और मेकप में हो बया है थोड़ा सा कर लिया है तो चलिए तो बालकंगी कर लिये हैं मैंने और ना बालकंगी अच्छे से कर लिये हैं पूछ लिये हैं अलके से सूख भी गए हैं बालकंगी मुझे काफी टाइम हो गया है नहाए हुए फिर बीच में मैंने खाना बगेरा बनाया इसकी वज़े से क्योंकि मैंने पहले खा बहुत ज्यादा तो मैंने का पहले खाना बनाते हैं और उसके बाद बाल कंगी करेंगे और अपना मैंने बाल कंगी कर लिये हैं और इतने सारे बाल हैं इसमें भी जाड़ो लगाँगी तब आपको दिखाऊंगी बहुत सारे बाल पड़े हुए हैं तो मैंने का भी जाड़ो अब मैं पहले ज्टाड़ो लगाती हूं और अधर kü granular मेरे एकदम clean है काम मेरा सारा हो गया है तो फटाफट से अब पहले ज्टार लगा लेते हैं तो चलिए और मैंने क्लैचर लगा लिया क्योंकि बाल फिर मुँपे आते हैं सारे बाल आगे को आजाते हैं मूपमेन का चलू कलेचर लगा लेते हैं तो इससे एक जगा रहेंगे बाल आगे नहीं आएंगे इस लिए तो फटाफट से चलते हैं जाडू लगाते हैं मिलते हैं आपसे थोड़ी सी देर में झाल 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 है तो वाइज काम हो गया है हमारा सारा खतम और मुझे न वैसे तो काम सारा खतम हो गया मुझे टाइम हो गया है, दो बज गए हैं, तो ये टाइम है हमारा रेश्ट करने का, इस टाइम मुझे बड़े सकून की सांस मिलती है, बड़े चैन की सांस मिलती है, सुवए से भागम भाग, भागम भाग रहती है सारा काम करने का, है ना तो मैंने का चलो, अब करते हैं थोड़ा स रेष्ट काम हो गया है सारा खतम और यहां पर मैं लेकर आई हैं अपने सोक्स तो पहले में सोक्स पहनूंगे और फिर उसके बाद करेंगे आराम काम हो गया है खतम और मैं इस वीडियो का एंड भी करूंगी क्योंकि वीडियो भी ठीक ठाक बन गया है और लाइट आ गई है अभी मैंने पानी गरम किया था उनके लिए नहाने के लिए और अब लाइट हुई आ गई है ना पानी गरम करते हैं और मेरे हाथ में पैसे लगे हुए है तो मैं इनको भी रखके आती हूं वरना तो मैं रखके ही ना ऐसे भूल जाओंगे इनको रखकरके और ये खो फट हट करें और फिर बीडियो का एंड भी करते हैं और un सब्सक्राइब कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी तीन चार देंसे न मौशम का कोई जवाब ही नहीं है बहुत अच्छा वाला मौशम हो रहा है अच्छी धूत निकल आती है अच्छे से सारे कपड़े वगएरा सूख जाते हैं सारा काम जल्दी ही हो जाता है अच्छे से हैना कोई टेंसन नहीं है सही ठीक ठाक चल रहा है आजकल सारा ही मतलब और मौसम तो चलिए वीडियो का एंड करते हैं मिलते हैं आप से अच्छे से वीडियो के रखिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहिए प्यारी प्यारी कमेंट करते रहिए तो बाई बाई एंड टे केर